हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। और आज मैं आप लोगों के लिए दही बड़ा की रेसिपी लेकर आई हूँ। और जो खाने में हम लोगों को बहुत ही पसंद आता है दही बड़ा, तो हम सबको पसंद है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने उड़द दाल को भिगो के तीन से चार घंटे रख लिया है और उसको धुल लिया है अच्छी तरीके से और हम इसको अभी पीसेंगे। यहाँ पे मैंने लहसुन की कलियाँ निकोल के अच्छी तरीके से छील के मैंने रख लिया है, छिलका इसका निकाल के, ताकि हम ये सब डालेंगे। और ये जीरा है, जीरा बहुत ही अच्छा रहता है डालने के लिए। और ये लाल मिर्ची पाउडर है और इसको भी हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको सब इकट्ठा करके रख लिया है और ये उड़द दाल को मैंने पीस लिया है। कुछ इस तरीके से पीसना है, हमें ना ज़्यादा बारीक पीसना है और ना ही ज़्यादा मोटा, मतलब मीडियम साइज़ में हमें इसको पीस के अच्छी तरीके से ले लेना है। और ज़ीरा भी और लहसुन भी हम इसमें ऐड कर लिए थे पहले से ही। और यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक अपने स्वाद अनुसार आप लोगों को डालना है, जिस प्रकार आप खाते हो। और उसके बाद में यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाला है, क्योंकि हमारा उड़द दाल फूलेगा अच्छी तरीके से, सॉफ्ट होने के लिए बेकिंग सोडा डाल दो तो और भी अच्छा सॉफ्ट सॉफ्ट बनता है। और जितने लॉन्ग टाइम तक हम दाल को भिगो के रखेंगे उतना अच्छा हमारा बड़ा बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बड़ा को सब अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। छोटे छोटे बॉल्स टाइप के, आप जिस शेप में बनाना चाहते हो बड़ा उस शेप में आप बना के गोल गोल बना के डाल लो। मैं इस तरीके से डाली हूँ। तो दोनों साइड हमें एकदम लो मीडियम आंच पे कम करके अच्छी तरीके से पका लेना है, एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से पक के रेडी हो जाएगा और हम इसको निकाल लेंगे। और ये निकल के एकदम कलर भी कितना अच्छी तरीके से आया है। ऐसे भी हम खा सकते हैं इसको, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है, किसी किसी को ऐसे भी खाना अच्छा लगता है। तो बड़ा यहाँ पे मैंने दही ले लिया है, 500 ग्राम मैंने दही ले लिया है। इसमें का पानी जो हो वो निकाल लेना चाहिए और इसमें यहाँ पे ब्लेंडर घुमा दो और इसमें चीनी और काला नमक और जो भी आप डालते हो सब डाल के कंप्लीट कर लो। यहाँ पे मैंने चीनी इसमें ऐड कर लिया है, नमक ऐड कर लिया है। तो जो हमने बड़ा छान के निकाला था यहाँ पे वो सब मैंने और डाल दिया है फूलने के लिए। थोड़े पाँच दस मिनट तक हमें फूलने देना है ताकि अच्छी तरीके से दही हमारा बड़े में अंदर आ जाए और ताकि वो सॉफ्ट भी हो जाए अच्छी तरीके से। आप कुछ इस प्रकार से देख ही रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है सब कुछ और निकाल लिया है। यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाला है, चाट मसाला डाला है और थोड़ा सा काला नमक डाला है और बहुत ही अच्छा लग रहा है खाने में। आप लोग भी आ खा बनाओ और खाओ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.